नमस्कार दोस्तों मैं तुशार जैन, CFO और रिसर्च है ड़ाज एस्टो मनी गुरू और तुशार क्लोबल सर्विसेज डॉट कॉम के तरफ से आपका स्वागत करता हूँ आज 27 नवेंबर सन 2023 आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाल है मक्का के भारे में मक्का की एक खबर निकल कर आ रही है कि मक्का के अंदर आवक के अंदर बडोतरी देखने को मिली फिर भी मक्का के भावक के अंदर तेजी जारी रही तो आए जानते है पूरी खबर विस्तार से यदि हम मद्यप्रदेश में देखे तो मद्यप्रदेश के गुना ख्रेशी उपज मंडी में मक्का के जोड़दार आवक के पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिये है आवक बढ़ने के बावजूद दाम में तेजी का रुक दिख रहा है मक्का ने इस बार किसानों, वियापारियों और मंडी प्रशासन को माला माल कर दिया है और ये स्तिति उस वक देखने को मिली जब अक्टूबर के महिने में सरकार ने मंडी टेक्स में लगबग आदा प्रतिशत की कमी कर दी थी एक अक्टूबर से दस रवंबर के बीच सतर दिनों में मंडी को लगबग चार करोड रुपे मंडी टेक्स मिला है पहले टेक्स की दर टेड़ प्रतिशत थी वे गटकर एक प्रतिशत रहे गई है इसके बावजूद अक्टूबर में लगबग दो दशनलव चार-चार करोड मंडी टेक्स वसूला गया है बीते साल 2022 की तुलना में 38 प्रतिशत ज्यादा टेक्स वसूला गया है नवेंबर के पहले दस दिनों में लगबग एक दशनलव चार-चार-चार करोड मंडी टेक्स मिला है वही अधि पिछले दस दिनों की बात करें तो मंडी में लगबग एक तालिस हजार क्विंटल उपज की आवक हुई है जिसमें से अकेले मक्का की आवक 33,000 क्विंटल रही है अक्टूबर से नवेंबर में 14,000 क्विंटल की आवक हुई उसमें अकेले मक्का की 9,000 क्विंटल याने की 65 प्रतिशत हिस्सेदारी रही है करीब सीजन में अब तक मक्का की इतनी आवग दर्ज नहीं की गई थी इस बार सोयबें की फसल पर मक्का हावी है मक्का की जोड़दार आवग के बावजुद दामों में गिरावट नहीं देख रही है रिकॉर्ड आवक के बावजूद मक्का को उसके सरकारी दाम से 1.500 रुपे अधिक मिल रहा है वर्ष 2022 में मक्का का रेट 1945 रुपे प्रतिक विंटल था जबकि इस बार वर्ष 2023 में रेट 2055 से बढ़कर 200 रुपे प्रतिक विंटल तक पहुँच गया है इससे किसानों को भी अच्छी आए हो रही है आम तोर पर देखा जाता है कि जब आवक बढ़ती है तो दाम कम हो जाते है लेकिन इस साल ऐसा नहीं हुआ है क्योंकि मक्के की माग में भी काफी इजाफा देखने को मिला है मंडी सचीव उदेबानु चतुरवेदी की माने तो उन्होंने बताया कि टैक्स में गिरावट के बावजूद मंडी की आए में बढ़ोतरी हुई है पिछले साल की तुलना में इस बार मंडी को ज़्यादा लाब हुआ है मक्का की आवक काफी अधिक है इसकी आवक को देखते हुए कई वेपारियों ने गुना में गोदाम किराए पड़ लिये है इन गोदामों में मक्का का अधिक स्टॉक किया जा रहा है दरसल पौर्टरी सेक्टर में मक्का की मान काफी रही है साथ ही मक्के की इस्तमाल अब इथनॉल बनाने में भी किया जा रहा है इसलिए मंडियों में मक्के की आवक बढ़ने के बावजूद उसका दाम MSP के उपर चल रहा है तो ये था आज के मक्का के बारे में मक्के के आवक में भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है और मक्के के भाव के अंदर भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है याने कि डिमांड में भी बढ़ोतरी है और सप्लाइ में भी बढ़ोतरी है इसे के साथ ही मंडियों टेक्स में भी गिरावर देखने को मिली तो ये था आज का एपिसोड उमीद है आपको इससे लाब होगा और मक्का के अंदर आगे क्या हो सकती है तेजी या फिर मंदी उसके लिए आप हमसे हमारी पेट सर्विसेस के लिए भी संपर्ग कर सकते हैं तो आज का एपिसोड में इतना ही है आप देखते रहे हैं जैस्टोमनी गुरू थैंक यू एंड गुड डे